Hello friends, welcome to my channel Mysterious Astrology और आज का जो हमारा topic होगा that will be Mercury का effect, positive or negative in all 12 houses of your birth chart अगर Mercury आपके first house में है तो उसका क्या effect होँगे? वोई second में क्या? 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 9th, 11th, 12th सारे houses के मैं effect बताऊँगा जब Mercury placed होता है जिस भी house में उसके क्या positive और negative impact होँगे? positive impact मैं यहाँ पर लिखूँगा और negative impact मैं सिर्फ आपको बताऊँगा because of space का issue, I can't write everything so, पहले मैं आपको यह बताता हूँ, what is Mercury? तो Mercury जो planet होता है, वो wisdom, mind, education, learning और मैं यह कहूँगा कि किसी चीज़ को पकड़ने की शम्ता जो हमारा दिमाग कहता है इसका दिमाग तीज़ से बहुत जल्दी पकड़ लेता है, वो शम्ता, यह सब Mercury होता है और अगर मैं यह बात की जाओं, अगर relatives में तो कोई younger sibling हो, आपका छोटा भाई बेन, वो Mercury resemble करता है और मैं आपको यह बताना चाहता हूँ, जिनका Mercury positive होता है वो बहुत sharp होते हैं, उनके बोलने के तरीके से लोग attract होते हैं उनकी कहते हैं कि इसके बात करने का एक बहुत अच्छा लहजा है वो लहजा वो क्या होता है, वो Mercury ही होता है So guys, बिना कोई time waste करें, मैं बताता हूँ कि Mercury के क्या effect होंगे हर house में So starting with the first house So friends, first house, मैंने आपको पहली बता रखा है First house हमेशा person को ही बताता है कि उसकी physical appearance कैसी होगी उसके trait कैसे होंगे, उसका nature कैसा होगा, उसका mindset कैसे होगा अब Mercury अगर यहाँ पे आपका positive हो तो you will be intelligent आपका mind बहुत sharp होगा Even आपको बहुत जल्दी से चीज़े आपको समझ में आ जाती है और even मैं कहूंगा कि अगर Mercury आपका positively placed है first house में तो यह आपका भद्र भद्र राज योग भी बनता है आपका It's one of the best yoke in the astrology that I will say और इसमें ये भी मैं आपसे कहूंगा जिनका Mercury first house में है और वो positive है तो you will have the lean physique Lean physique का मतलब मैं ये नहीं कहूंगा कि मतलब बिलकुली कमजोर होंगे मतलब you will have a good attractive physique also और even मैं ये कहूंगा कि यहाँ पे जो Mercury होगा positive वो philosopher भी होगा and even I will say Mercury positive in the first house वो study अपनी पढ़ाई से ही बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं in the field of knowledge even वो एक अच्छे उन्हें सरकारी नौकरी मिल सकती है अच्छी गुर्मेंट जो अच्छी पोस्ट पे भी जा सकते हैं now coming to the negative impact अगर first house में Mercury negatively placed है तो क्या होगा तो I will say because it represents your physique, your mind, your emotion first house में अगर Mercury आपका negative है तो I will say आपको mind related disease हो सकता है आपको I will say even दोरे का भी होता है scissors in English में दोरे को English में scissors कहते हैं even आपकी बोलने की शमता बहुत बेकार होगी आप बहुत shy feel करोगे और अगर आप बोलोगे तो आपका लहजा जो मैंने शुरू में ही बोला था वो लहजा लोगों को चुबेगा they will not like the way you talk and even I will say उन्हें mind related tongue related disease भी हो सकता है for example उनकी oral hygiene अच्छी नहीं रहेगी उनको cavity को लेके इशू रहेगा मुँ में fungus को लेके भी इशू रह सकता है even I will say जो उनकी जुबान है उनकी जुबान तुदलाती भी होती है even केई केस में आप कहते हैं आप कि ये पैदाईशी ही गुंगा हुआ है तो I am definitely sure उसका बुद्ध यहाँ पर अस्थ होगा या फिर मैं कहाँ उसका बुद्ध यहाँ पर negative होगा mercury planet negative होगा now coming to the second house house of the money मैंने पहली बता रखा हूँ बता रखा है आपको कि second house आपका money आपका speech आपकी education आपकी family को denote करता है अगर mercury आपका यहाँ पर positive है आर्थिक सिती कैसी हो उस चीज़ को परे रखे उनके माबाप उनकी पढ़ाई अच्छी करवाते हैं even मैं यह कहूँगा कि वो rich family में पैदा होते है उनकी family जो होती है rich होती है even I will say उनका communication बहुत best होता है communication उनका बात करने का तरीका बहुत ही अच्छा होता है even I will say यह जो लोग होते हैं वो business और trading की field में जाए तो 100% नाम कमाते हैं जिसका mercury यहाँ पर positive है second house में वो कर business और मैं कहूँगा अगर आपका है आप अपना birth chart देखो अगर आपको लगता है कि हाँ आपका mercury यहाँ पर है तो आपको trading हो गया कोई भी business हो गया जो भी आपका interest है even I will say जो lottery का जो काम होता है I am definitely sure आप इसमें बहुत अराम से successful होगे even आपका buddh अगर यहाँ पर positive है मैंने बताया good education उनकी mathematics उनकी mathematics ultimate होती है even मैं यह भी कहूँगा वो advertisement की line में भी जा सकते है even वो किसी communication की field में जा सकते है publication की field में जा सकते है महीं अगर बात करे negative impact की तो I will say अगर negative impact जब यहाँ पर आता है तो I will say कि जब तक वो अपने घरवालों के influence में रहते हैं उनकी आर्थिक सिती अच्छी होती है जब वो खुद dependent आते हैं जब वो खुद अपनी life में dependent होते हैं तो उन्हें initial time में अपने career के बहुत hardship मतलब face करनी परती है even उन्हें poverty भी देखनी पर सकती है even मैं यह भी कहूँगा कि वो लोगों से अच्छे से बात ही करना पसंद नहीं करते जो कहते हैं इससे कितनी भी अच्छे से बात कर लो टेडे मूँ जवाब देता है that because your mercury is placed negative here even मैं यह कहूँगा उनके उपर cases भी चलते हैं क्योंकि वो कही बार आपने देखा होगा कि छोटी सी बात एक बहुत बड़ी बन जाती है that because of the mercury placed negatively in the second house उनके उपर case भी होते हैं वो दूसरों के साथ cheating भी करते हैं और दूसरों का पैसा भी खाने में विश्वास रखते हैं आपने देखा होगा कि भई मैं इसके साथ business नहीं करूँगा यह तो पैसा खा जाता है तो वो लोग होते हैं जिनका mercury यहाँ पर negatively placed होता now coming to the third house third house मैंने यह चीज मैंने आप पहली बता रखिए कि हर house क्या denote करता है बड़ फिर से बाइब बता रहता हूँ यह short travel, neighbor, आपके relatives, आपकी hobbies third house यह सब आपका denote करता है जब mercury आपका यहाँ पर place हो पहले तो मैं यह चीज बताऊंगा for mercury, third house is best और अगर mercury आपका यहाँ पर positive हो तो trust me, I will again say you are 40% लोग ही ऐसे होते हैं जिनका mercury यहाँ पर positive होता है बागी 60% जो population है all over the world, उनको यह नसीब ही नहीं होता है so coming to the third house अगर mercury आपका यहाँ पर place है तो I will say आप लोगों को influence करेंगे आप एक अच्छे speech देने वाले बन सकते हैं, even I will say आप अच्छे नेता बन सकते हैं, और आप in the field of politics, आप बहुत अच्छा कर सकते हैं, even मैं यह कहूँगा कि not only politics, बात जब speech देने के आथे हैं, अगर आप किसी चीज़ को दिखाते हैं, you will be the face of that thing, जो कहते हैं कि या देखो, यह brand ambassador है यह brand ambassador क्यों है because his mercury is placed in the third house यह mercury का luck का house होता है even मैं यह भी कहूँगा कि society में उनकी बहुत अच्छी respect होती है society में respect बहुत अच्छी respect होती है इसे लोगों की even जो ऐसे लोग होते हैं यह I will say कि अच्छे astrologer बन सकते हैं I will say यह अच्छी अगर इंगा कोई writing का काम है publication में जाए, newspaper के उसमें उसमें अच्छा पैसा कमा सकते हैं public speaking में जाए तो I will say again web designing के काम में जाए और आपने यह भी देखा होगा कि कुछ जो broker जो कहते हैं न broker जो होते हैं जो मतलब beach में लोग जो होते हैं आप वो broker का काम भी बहुत अच्छा कर सकते हो मैं इसका हिंदी का शब्द इसमाल नहीं करूँगा broker कहीं अपर अपनी वीडियो में तो वो broker का भी बहुत अच्छा काम कर सकते हो broker के काम से भी बहुत अच्छा काम आ सकते हैं बट मैं वहीं कहूंगा अगर इसका negative impact देखा जाए third house का तो I will say कि उस इंसान के साथ even मैं एक positive impact वो बताना चाहता हूँ traveling short distance travel भी आप करोगे पर वो जो travel होंगे आपकी हमेशा positive result लेंगे आपके लिए now coming to the negative impact negative impact third house में ये होता है कि ऐसे आदमी travel नहीं कर पाते ना आसपास कहीं घूमना पसंद करते हैं जब आसपास घूमना पसंद नहीं करते तो दूर तो मैं ये कहूँगा उन्हें बेमानी करने का बड़ा शौक होता है और इवन ये ऐसे होते हैं जूट भी बोलते हैं पर उनका जूट भी सच लगता है आपने देखा होगा ये सिर्थ हाउस की नहीं और भी हाउस में ऐसे negative impact होते हैं और ये आपको लगने में लगाएं यार ये तो अच्छी बात है बड़ ट्रसमी ये अच्छी बात नहीं होती क्योंकि अगर आपका जूट सामने वाले को सच लग रहा है तो कहीं न कहीं आप उसके साथ गल्द कर रहे हैं driving में ध्यान नहीं होता, तो उनके accident होने के संभाव नहीं होती, so that is related to the third house and mercury in the negative house plays important role in that now coming to the fourth house fourth house आपका mother बताता है, आपकी mother को denote करता है आपके emotions, again vehicle, आप कैसे घर में राओगे, यह सब आपका fourth house decide करता है और mercury की position यहाँ पे और जब mercury यहाँ पे positive होता है, तो मैं यह कहूँगा again, कि उसकी education बहुत अच्छी जाती है even उसके मावाग जैसे यहाँ पे मैंने क्या बतायता financial condition parents की बुरी भी हो तो भी, बट यहाँ मैं कहूँगा, यहाँ पे financial condition parents की भी बहुत अच्छी होती है now coming to the another house उन्हें एक बहुत सुंदर घर मिलता है आपने सुना होगा लोग से यार यह कितना नसीव वाला है, कितने अच्छे घर में रहता है पहले कैसे घर में रहता था, आप कैसे घर में रहता है, तो वो आपका fourth house denote करता है for example, अगर आपकी अगले साल से शुरू होगी है और आप अपने दोस्तों को अगले साल जब अपना घर दिखाओगे तो आपके दोस्त कहेंगे यार पहले कैसे घर में रहता था, अब कैसे घर में रहता है वो इसलिए क्योंकि आपका mercury positive है, fourth house में है और उसकी अंतरदशा और महादशा शुरू हो चुकी है नो एक चीज मैं और बताँगा उसका जो environment होता है हमेशा positive environment में रहते हैं ऐसे लोग positive environment आस पास के लोग भी उन्हें ऐसे मिलते हैं जो उन्हें मतलब life में उनको positivity लाते हैं इवन मैं ये भी कहूँगा कि ऐसे जो लोग होते हैं ये एक अच्छे वकील या फिर आइविसे अच्छे एडवोकेट एडवोकेट की लाइन में जाएं तो बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं और इवन मैं ये कहूँगा जो उनका character होता है इसे लोगों के character की तारीफ बहुत की जाती समाज में इवन आपके पीट पीछे भी आपकी character की तारीफ की जाएगी अगर मरकुरी आपका यहाँ पर positively हो इवन मैं ये कहूँगा कि ऐसे लोगों शादी होने के बाद मरकुरी अगर आपका यहाँ पर positive है शादी होने के बाद उनकी life बहुत अच्छी होती है अपनी spouse के साथ और इवन foreign भी settle हो सकते है बट after marriage वही अगर मैं बात करूँ अगर मरकुरी आपका यहाँ पर खराब है तो मैं ये कहूँगा कि जो आपका mood swings एक सबसे बड़ा issue आपके साथ रहेगा आपका mood कभी भी बतल जाएगा छोड़ छोड़ी बातों में आपको एकदम घुसा आजाएगा आप चिरचड़े हो जाएगे जिसकी वज़े से आप ऐसे faciliate ले सकते हो जो आपके career या आपकी life के लिए negative साबित होंगे अब इसकी अगर मैं दूसरी बात करूँ अगर mercury आपका यहाँ पे negatively placed हो तो मैं यह कहूँगा आपने अकसर सुना होगा कि इसके नसीमे एक अच्छा घर ही नहीं है वो क्यों नहीं है because mercury आपका यहाँ पे negatively placed है यह ऐसे लोगों के बीच में रहते हैं हमेशा जो कहते हैं इसकी संकत बहुत बुरी है वो संकत बुरी is because आपके fourth house में mercury बहुत बुरी तरीके से placed है now coming to the fifth house fifth house ही बात की जाए I already told you entertainment, sports, love, creative skills intelligence को denote करता है वहीं अगर मैं बात करूँ इसके positive effect क्या होंगे तो मैं again मैं यह कहूँगा ऐसा इंसान intellectual होता है intellectual nature होता है इन्हें religion का बहुत ग्यान होता है अच्छे पंड़त बन सकते हैं एक अच्छे astrologer भी बन सकते हैं और even मैं यह कहूँगा जो fifth house में जिनका mercury है वो एक अच्छे film writer film line में बहुत अच्छा writer का और even director का भी काम कर सकते हैं जिनका mercury positive हो fifth house में वो एक अच्छे coach बन सकते हैं किसी भी sports की team के चाहे Indian cricket की हो चाहे आपका wrestling हो चाहे आपका cupboard deal हो anything एक अच्छे coach बन सकते हैं और मैं even यह भी कहूँगा कि जो ऐसे जिनका mercury fifth house में है न वो multi talented होते हैं एक साथ कई सारे काम करते हैं multi talented nature होता है उनका वही बात की जाए अगर negative यहाँ पर अगर आपका impact आ जाए तो क्या होगा तो मैं यह कहूँगा जिसका mercury यहाँ पर negatively placed है उससे बड़ा नास्तिक इनसान कोई नहीं होता जो आपने देखा हो ना यह तो नास्तिक है भगवान में मानता नहीं वो क्यों because mercury आपका fifth house में negatively placed है even मैं यह कहूँगा उनकी handwriting अभी मेरे handwriting पर मत जाएए but उनकी handwriting even बहुत worst होती है especially in case मैं यह कहूँगा आपका होगे कि doctor की बहुत बुरी होती है so that's the different thing पर उनकी handwriting बहुत बुरी होती है even दूसरों की सुनते नहीं है जो खुद मन में आता है वो ही करते हैं जो सही लगता है वो ही करते हैं दूसरे का भला नहीं देखते हैं सिर्फ अपना भला देखते हैं ऐसी उनकी mentality होती है क्यों क्योंकि mercury और mind सिर्फ अपने लिए सोचता है यहां पर किसी और के लिए नहीं सोचता है और ऐसे लोग एक group में अगर रहें तो बहुत घातक साबित होते हैं तो ऐसे अगर जिसका mercury यहां पर negatively placed हो तो मैं यह कहूंगा ऐसे लोगों से दूर रहने में ही फायदा होता है और वो nature से ही पता चल जाता है जो आदमी सिर्फ अपने हिद की सोचता है अब सिक्स्थ हाउस अब सिक्स्थ हाउस मैंने पहली बता रखा है आपके depth, loan, disease, obstacles, difficulties यह सब डिनोट करता है मरकुरी अगर यहाँ पर आपका अच्छे से place पॉजिटिव है तो आप बहुत famous बनते है आप जो भी काम करोगे उसमें आपको famous मतलब आपके कदम चुमेगी वो एक अच्छे police officer बन सकते है police officer even I say वो एक अच्छे doctor बन सकते है एक अच्छे politician बन सकते है social worker बन सकते हैं आपने देखा कि बहुत लोग को social life मतलब उन्हें अच्छा लगता है कि वो लोगों की मदद करें social work करें तो वो क्यों क्यों क्योंकि उनका mercury यहाँ पर positively placed होगा ज़रूरी निये हैं यहाँ अगर mercury जैसे 11 आ होती यहाँ भी positively placed है और यहाँ पर कोई planet नहीं है तो इसकी positive diversity आएगी इस छटे घर में और वो यही काम करेगा एक अच्छे social worker बनते हैं now coming to the again जो positive होगा यह बहुत नसीब वाले होते हैं fortunate होते हैं भागे का बहुत बड़ा साथ होता है जिनका mercury 6th house में positive होता है खास करके पढ़ाई की लाइन में now coming to the negative negative impact mercury का 6th house में यह होगा कि आपको बहुत obstacles आपकी life में बहुत आप कोशिश करोगे कि मैं यह अच्छा कर लूँ मैं अपना वह अच्छा कर लूँ पर आपका हमेशा आपको रास्ते में रुकावटे आपके बहुत आएंगी बहुत obstacles लाइफ में आएंगी even आपको I will say skin disease भी रह सकता है कोई mental disease भी हो सकता है आपका digestion बहुत बेकार हो सकता है even I will say आपके sex organ genital disease भी हो सकता है अगर आपका mercury यहाँ पे negatively placed है तो now coming to the seventh house house of Kendra now seventh house always denote your marriage spouse तो अगर आपका seventh house में mercury यहाँ पे positive है तो आपको एक अच्छा business businessman business woman partner मिलेगा I mean to say जो अब आपकी शादी हो जाएगी जो आपके spouse होंगे वो एक अच्छे businessman होंगे या business woman होंगी even जो आपकी married life होगी वो blessed होगी blessed married life even मैं यह कहूँगा उन्हें घर की तरफ से कभी कोई face मतलब कोई problem issue नहीं करना पड़ता and even मैं यह भी कहूँगा कि जो ऐसे लोग होते हैं वो financially stable भी होते हैं financial stability सबसे जरूरी वो कभी गरीबी नहीं देखते हैं मगर मैं वैसे गरीबी का mercury से कोई रोल नहीं है बर जब mercury यहाँ पर positively placed होता है तो आपका mind आपको कभी गरीब होने ही नहीं दे सकता वही अगर मैं बात करूँ mercury का एक सबसे बड़ा impact जो यहाँ पर यह होता है वो यह होता है कि आप एक अच्छे writer बन सकते हो एक अच्छे कभी बन सकते हो इवन आप I can say financial consultant बन सकते हो वहीं अगर मैं बात करूँ इसके negative impact की तो सबसे बड़ा जो negative impact होता है misunderstanding वो आदमी दूसरों को लेके मिशा misunderstanding ही पैदा करता है अपने दिमाग में अपने doubt clear करना पसंद नहीं करता अपने अंदर ही गुठन महसूस करते हैं ऐसे लोग भार करने में बहुत शर्मीले हो जाते हैं इवन I will say कि उनका जो nature होता है दूसरों को लेके बहुत negative हो जाता है आपने ये भी देखा हुआ कि ये मंद बुद्धी है यार कुछ नहीं समझता क्यों Mercury उसका 7th house में इवन मैं ये कहूँगा कि ऐसे लोग जो होते हैं जिनका Mercury 7th house में negative हो वो लोगों के रिष्टे भी तुड़वाते हैं तो मैं ये कहूँगा अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई आपके घर में कोई आपका रिष्टा तुड़वा रहा है तो I will say उसका birth chart देखो अगर Mercury यहां पे negatively placed है या फिर यहां पे तो effect बहुत बुरा आएगा आपके family members पे और वो आपके family member को ही face करना पड़ेगा Now coming to the 8th house 8th house is the house of sudden events surgeries, longevity and death अगर Mercury आपका यहां पे positively placed है तो again I will say आप लोगों को influence करेंगे आप लोगों के I will say role model होंगे लोग यहां कहेंगे कि हमें इसके जैसा बनना है अगर Mercury आपका यहां पे positively placed हो, even मैं यह कहूँगा astrologer बहुत अच्छे बनते हैं बहुत नाम कमाते है मैं यह कहूँगा, Mercury अगर यहां पे आपका 8th house में है जब Mercury की महादशा और अंतरदशा आएगी आप बहुत पैसा कमाऊ गया financial stable और जो ऐसे लोग होते हैं I will again से, वो research के line में जा सकते हैं, income tax के department में जा सकते हैं insurance company में काम कर सकते हैं ऐसी field में उन्हें 100% सफलता मिलेगी वहीं अगर मैं बात करूँ इसके negative impact की 8th house में आपके eye will again से skin related disorder होता है eye related disorder भी होता है और even मैं यह कहूँगा कि जो ऐसे लोग होते हैं उनका दिमाग एक बच्चे जैसा हो रहता है वो कभी mature नहीं हो पाते maturity वाली skills उनमें होती ही नहीं है now coming to the 9th house house of luck long travel, house of religion अगर mercury आपका यहां पे placed हो again I will say आप बहुत religious होगे आपको अपने I will say धर्म की सारी knowledge होगी even आप लोगों को धर्म को लेके आप लोगों के role model होगे आप लोगों को धर्म की knowledge देंगे उन्हें बताएंगे कि आपका धर्म कैसा है आप यह कहते है न I will say you can आप धर्म को लेके एक lecture hour बन सकते हो even मैं यह कहूँगा आप spiritual leader बन सकते हो even मैं यह कहूँगा कि आप foreign diplomat भी बन सकते हो और मैं even यह कहूँगा कि आप अपनी skills को लेके आप पूरी दुनिया में सैर करोगे foreign travel बहुत अच्छी होती है अगर mercury आपका यहाँ पर positively है वहीं अगर मैं बात कर जाओं आपकी इच्छाए की भी पूरती होती है desire fulfill आपकी इच्छाए भी पूरी होती है जब mercury की दशाए अंतर दशाए आईगी but इसका जब इसका negative impact जो होता है I will say जब इसका negative impact होता है आप कुछ भी बोलोगे सामने वाला आपको seriously लेगा ही नहीं वो आपको बेवकूफ समझेगा even I will say इस तरह के लोगों को बहुत ही physically और mentally torture जहिलना पड़ता है अगर mercury आपका 9th house में badly placed हो even मैं यह कहूँगा ऐसे लोग निकम में भी बनते हैं life में कुछ काम करना उन्हें पसंद नहीं आता and मैं कहूँगा आपने देखा होगा भूलोग कहते हैं यह तो बिल्कुल भी मतलब in couples कि यार हमारे husband या हमारी wife बिल्कुल भी romantic नहीं है तो क्यों नहीं है mercury यहाँ पे आपका अच्छा place नहीं है now coming to the 10th house house of profession अगर mercury आपका यहाँ पे positively placed है तो मैं यह कहूँगा government job आपकी पक्की होती है अगर sun के साथ अच्छी relation में हो mercury यहाँ पे तो even मैं यह कहूँगा कि आप एक बहुत अच्छे speaker बनते हो politics की दुनिया में जाओगे बहुत नाम कमाओगे my friends अगर आप politics की दुनिया में जाओगे बहुत बढ़िया नाम कमाओगे अगर आप film line में जाओगे आप एक बहुत बड़े कलाकार बनोगे इतना तेज होगा आप जो चाहोगे आप वो कर सकते हो पा सकते हो but mercury की महादशा और अंतरदशा के टाइम पे अंतरदशा पे इतना effective नहीं होता पर महादशा जब आती है हमेशा बहुत अच्छा effect लाएगी now coming to the negative impact negative impact 10th house का यहाँ पे यह होता है आपको jobs related बहुत बहुत मेहनत करोगे पर result उस हिसाब से नहीं मिलेगा even मैं यह कहूँगा आपको लाइफ में बहुत धक्का मुक्य होगी आप मतलब अराम नहीं रहेगा जिंदगी में आप मतलब कभी interview के लिए धक्के खाओगे कभी एक अच्छी नौकरी के लिए मतलब आप अपनी एक नौकरी में खुश नहीं रहोगे आपका हमेशा दिमाग यह रहेगा कि मैं पास जो है उससे अच्छा मैं पास सकता हूँ और इस वजह से आप अपना present भी खराब करते हो और even मैं यह कहूँगा जो जहां पर जब मरकुरी नेगिटिवली प्लेस होता है तो आपकी reputation पर बहुत बुरा effect परता है समाज में आपकी इज़त नहीं होती even मैं यह कहूँगा जो ऐसे लोग होते है वो अपने profession को अगर positively placed है और महादशा आती है तो आप बहुत तरक्की करते हो और अगर आप पहले से तरक्की कर रहे है और मरकुरी negatively placed है और उसकी मरकुरी की महादशा आती है तो आप अपने career से हाथ भी दो बैठते हैं आप ऐसी हरकत कर बैठते हैं अब बात की जाए मरकुरी अगर 11th house में है 11th house हमेशा fulfillment of desire आपकी चायपूरी करने का बताता है आप कितना gain करोगे कितना कमाओगे कितनी खुशी आपको मिलेगी वहीं जब मरकुरी आपका 11th house में होता है तो मैं ये कहूँगा कि इनका friend circle बहुत अच्छा होता है friend circle बहुत अच्छा होता है एवन मैं ये कहूँगा ऐसे लोगों के अपनी mother से अच्छी bonding होती है mother bond बहुत अच्छा होता है और एवन मैं ये कहूँगा ये हमेशा happy life जीते है happy life जीते है और एवन मैं ये कहूँगा पैसे की कमी नहीं होती ऐसे लोगों की जिंदिकी में और even मैं ये कहूँगा अगर mercury आपका यहाँ पर positive है तो आप opposite sex अगर आप male है तो आप female को track करने में बहुत आराम से सक्षम्र होगे और अगर आप female है तो आप male को बहुत आराम से track कर सकते हो अगर mercury आपका यहाँ पर positively placed है वही अगर बात कीज़े negative impact की आपका यहाँ पर बात कीज़े तो आपको साइंस फील्ड से अलग रहना चाहिए और मैं यह कहूँगा कि आपकी even शादी आपकी marriage life भी इतनी खास नहीं जाएगी और अगर mercury की महाँ दशा के टाइम पर तो even divorce तक का भी नौबत आ सकती है अगर mercury negatively placed है तो now coming to the twelfth house the last house, the house of expense losses, hidden enemies अगर mercury आपका यहाँ पर positively है न तो मैं यह कहूँगा आपके sixth sense subconscious mind वो आपका बहुत positive होता है आपके sixth sense बहुत अच्छे से activated होते हैं even मैं यह कहूँगा कि आप mentally balanced mental balance आपका एक बहुत अच्छा पार्ट रहेगा आप यह जादा खुशी के बहुत आप आप जादा खुश नहीं होगे जादा दुखी में भी आप जादा दुख नहीं राऊगे एक आप balance मना के रखोगे आपकी imagination power बहुत अच्छी होगी imagination power आपकी बहुत अच्छी होगी even मैं ये कहूँगा आप बहुत wise, बुद्धिमान intelligent भी होगे वही अगर मैं बात करूँ negative impact की तो negative impact यहाँ पर यह होता है कि आपको even jail तक जाने की नोबत आ सकती है जिनका mercury यहाँ पर 12th house में badly placed हो आपको jail जाना पर सकता है even आप hospitalized भी हो सकते हैं आप criminal act की वज़े से क्योंकि आप jail जाओगे तो आप criminal act में रहोगे even आपका जो mental imbalance बहुत रहेगा आपकी life में कोई आपको गल्द पट्टी पढ़ाएगा आप एकदम मान जाओगे उसकी बात और उसमें आप कुछ गल्द काम कर दोगे even murderer अगर mercury यहाँ पर negative है आप murderer भी बन सकते हो so guys I hope you like what I have discussed today mercury का role कोई बड़ी बात नहीं है बहुत लोग मुसे कहते हैं कि मैं remedies नहीं बताता क्योंकि मैं remedies के लिए अलग से page बना हुआ अभी तो मैं बस यह बता रहा हूँ कि हर प्लैनेट का क्या role होता है so guys thank you very much for watching my video मिलते हैं अगली वीडियो में thank you guys